हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका राइट informer चैनल में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका फ़ोन में चलते चलते सिम कार्ड डिटेक्ट नहीं कर रहा है, सिम कार्ड एरर आ रहा है या सिम कार्ड इनवैलिड बता रहा है, तो आप उसको किस तरह से ठीक करेंगे। देखिए दोस्तों, कोई भी इस तरह का इशू अगर आ रहा है तो ये कुछ ना कुछ आपके मोबाइल में प्रॉब्लम होता है और हर मोबाइल में अलग अलग प्रॉब्लम होता है। यह अगर मैं आपको बोलूँ तो ये ईमानदारी से मैं बोलूं तो ये बताना मुश्किल हो रहा है क्या प्रॉब्लम हुआ है जिसके चलते ये सिम कार्ड डिटेक्ट नहीं हो रहा है। लेकिन हाँ, मैं आपको इस वीडियो के अंदर छोटे-छोटे चार्ट ऐसे टिप्स बताने वाले हैं जिसमें से कोई ना कोई आपके काम आएगा और उसी से आपका फ़ोन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपके फ़ोन के अंदर जो भी सिम कार्ड के एरर आ रहे हैं बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आपको ये ध्यान से देखना है और सारी सेटिंग को ध्यान से देखना है कि क्या-क्या आपको करना है। मैं अपने फ़ोन के ऊपर अभी आपको यहीं पे बताने वाला हूं। देखिए, किसी के फ़ोन में अगर आप इस तरह से स्किप करेंगे, हो सकता है तीसरा में ही आपका प्रॉब्लम हो। आपको पूरी कंप्लीट देखनी पड़ेगी, चारों के चारों पॉइंट, कोई ना कोई पॉइंट इसमें से ऐसा होगा जो आप मोबाइल फोन की जो सिम कार्ड है उसके प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। मैं 110% बता रहा हूं कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, लेकिन आपको टिप्स जो भी मैंने बताए हैं उस सारी टिप्स को ध्यान से देखनी होगी और सभी को जो जो मैं बताऊंगा उसी तरह से करना होगा। तो आप इस पे ध्यान दीजिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ये मेरा फोन आपके सामने दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको अपने सेटिंग के अंदर जाना है फोन के, और सेटिंग में आने के बाद से दोस्तों आपको सिम के जहां लोकेशन है वहां पे चलना है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा मोर सेटिंग के अंदर, और आप में हो सकता है एडवांस सेटिंग हो तो एडवांस सेटिंग में जाइएगा। फिर यहाँ सिक्योरिटी का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके अंदर आपको जाना होगा। यहाँ पे जाएंगे, देखिए आपके सामने ये सिम कार्ड लॉक, यहाँ पे देखिए सिम कार्ड लॉक सेटिंग का ऑप्शन आ गया है। तो इसको आपको क्लिक करना है और सबसे पहले आपको इसको चेक करना है किसी ने लॉक तो नहीं कर दिया आपके सिम को। तो देखिए अगर लॉक होगा तो यहाँ पे लॉक दिखाएगा आपको। तो इस तरह से हो सकता है कि कोई आपके सिम कार्ड को ही लॉक कर दिया हो, इसलिए आपका सिम कार्ड डिटेक्ट नहीं करेगा। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है। चेक करने के बाद अगर इसमें प्रॉब्लम है तो आपको अनलॉक कर देना है, तो यहीं पे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आगे की सेटिंग आपको देखने की जरूरत नहीं होगी। चलिए फिर इसके बाद अगर यहाँ पे भी आपको नहीं हुआ इस तरह से ठीक, अब आपको नेक्स्ट क्या करना है वो मैं बता रहा हूँ, उसको भी ध्यान से देखिए। ये सेटिंग के अंदर ही आना है। देखिए मैं अभी यहाँ पे सेटिंग में ही हूँ। सेटिंग में आने के बाद से आपको यहाँ मोबाइल नेटवर्क में जाना है अपने, और यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क में जाने के बाद देखिए आपके सामने यहाँ पे एपीएन की सेटिंग दिख रही है, एक्सेस पॉइंट नेम। इस एपीएन के अंदर जाना है। फिर आपको एपीएन के अंदर जाने के बाद से यहाँ पे देखना है आपको। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे लोग यूट्यूब को देख करके अपनी स्पीड बढ़ाने के चक्कर में उसको क्या करते हैं, एपीएन को चेंज करते रहते हैं। लेकिन मैं आपको एक सच्चाई बता दूं, कोई भी एपीएन की सेटिंग से स्पीड नहीं बढ़ती है, ठीक है। तो आप इस तरह से नहीं कीजिए, नहीं तो ये भी कारण हो सकता है कि आपका सिम डिटेक्ट नहीं कर रहा है। इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे रीसेट डिफॉल्ट कर देना है। जो भी एपीएन होगा वो रीसेट डिफॉल्ट कर देना है और करके फिर आपको अपने फोन को स्विच ऑफ करना है, फिर ऑन करना है। अगर यहाँ पे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो फिर आगे की प्रोसेस आपको नहीं देखना है, यहीं पे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए मैं आपको आगे की बताता हूं कि अगर इससे भी नहीं हुआ तो फिर अब आपको तीसरे पॉइंट पे कहाँ जाना है और क्या करना है। तो फिर से आपको यही सेटिंग में आना है। देखिए मैं सेटिंग में हूं और सेटिंग से अब आपका जहां रैम स्टोरेज होता है वहां पे चलना है आपको। तो यहाँ पे जाने के लिए आपको रैम स्टोरेज में मेरे को तो यहाँ पे मोर सेटिंग के अंदर जाना होगा। आपके फोन में एडवांस सेटिंग हो सकता है। और यहाँ पे देखिए रैम एंड स्टोरेज स्पेस, अब आपको इसी के अंदर जाना है। यहाँ पे दोस्तों एक्चुअली आपके यहाँ सारा दिखाएगा कि कितना रैम है, कितना आपका स्पेस है और ये सारी चीजें आपको दिखाती है और कितना अवेलेबल स्पेस है। इतने सारे जंक फाइल बन जाते हैं, जो भी व्हाट्सअप आ रहा है या फोटो आ रहा है, इमेज आ रहा है, तो बहुत सारे जंक फाइल बनते जाते हैं और आपके स्पेस मेमोरी सारे यूटिलाइज होते रहते हैं, जिससे रैम भी स्लो हो जाता है और फोन इसका भी एक बहुत बड़ा कारण है जिससे कि मेमोरी स्प्लिटिंग हो करके और मेमोरी के चलते ये आपका सिम कार्ड डिटेक्ट नहीं होता है। तो आप आपको करना क्या है, यहाँ पे ये क्लीन अप स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने ये दिखाई देगा कि ये सारे जंक फाइल देखिए इतने सारे अवेलेबल हैं जंक। तो इस तरह से आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करके इसको सभी को जितने भी जंक फाइल हैं व्हाट्सएप के हैं या अदर हैं, इन सभी को क्या करना है, आपको यहाँ से डिलीट करना है। सभी जंक फाइल को डिलीट करना है। अभी मैं कर रखा हूँ इसलिए यहाँ पे कोई आइटम नहीं दिखाया। यहाँ अगर व्हाट्सएप में आऊँ और मैं दिखाऊं तो देखिए इतने सारे जंक फाइल है चैट हिस्ट्री के। तो आपको सभी को इस तरह से सेलेक्ट करना है और इसी तरह से बिल्कुल आपको यहाँ से सभी को डिलीट करना है। आपको अपने फोन को स्विच ऑफ कर देना है। स्विच ऑफ करने के बाद फिर आपको सिम डाल करके फिर ऑन करना है। अगर हो गया तो आगे की प्रोसेस नहीं देखना है आप। अगर नहीं हुआ तो अब आपके पास एक ही ऑप्शन बचा हुआ है, वो लास्ट ऑप्शन मैं आपको बताता हूं कि वो लास्ट ऑप्शन में जरूर आपका फोन का सिम कार्ड सही हो जाएगा बिल्कुल 110%। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, अब इसको जरा ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ पे मैं क्या आपको दिखाने वाला हूं और बताने वाला हूं। देखिए अब आपको अपने फ़ोन को रीबूट करना है। अब आपको रीबूट कैसे किया जाता है, इसके लिए मैंने दो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे डाल रखा है और बहुत सारे लोगों को उस वीडियो से फ़ायदा हुआ है, उन्होंने कमेंट्स किया है। तो आपको भी अगर इस वीडियो से फ़ायदा होगा तो आप हमें कमेंट्स कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, इससे हमें भी पता चलता है, इसलिए हम आपको लिए अच्छे अच्छे मोटिवेशन मिलता है तो अच्छी अच्छी वीडियो भी डालते रहते हैं। तो अब आपको यहाँ पे रीबूट कैसे किया जाता है, उस वीडियो का लिंक मैं ऊपर में आई बटन में दे दूंगा, उसको भी जाकर के अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, देख लीजिएगा। फोन रीबूट लेगा और रीबूट लेने के एक मिनट के अंदर रीबूट लेकर के फ्रेश हो जाएगा बिल्कुल। जो भी इसके अंदर आपने अगर ऐप डाउनलोड किया था उसके चलते क्रैश हो रहा था और डिटेक्ट नहीं कर रहा था, चूंकि आपने जो सिम आपका चल रहा था चलते चलते और इस तरह का प्रॉब्लम हुआ है, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इशू हुआ है, तभी ऐसा प्रॉब्लम आया है। तो अब आपका फोन क्या होगा, फ्रेश हो जाएगा, एकदम बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। और उसके बाद से अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रिबूट जब फोन हो जाएगी उसके बाद फिर से फोन को ऑफ कर देना है, बंद कर देना है। बंद करने के बाद से अब आपको क्या करना है, पहले उसके अंदर सिम डाल देना है और सिम डालने के बाद फिर आपको अपने फोन को ऑन करना है। और जब आप ऑन करेंगे, मेरा विश्वास कीजिए आपका जो भी सिम कार्ड का इश्यू होगा वो रिजॉल्व हो जाएगा और आपका नेटवर्क बिल्कुल आ जाएगा और आपका सिम डिटेक्ट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको एकदम बिल्कुल ये कह दूं कि अगर आपने स्किप करके वीडियो को देखा है तो कोई फायदा नहीं होने वाला। हो सकता है आपको पहले वाले में ही सॉल्यूशन मिल जाता। जो मैंने चार टिप्स बताए हैं वो चारों टिप्स को वन बाय वन करके आपको चेक करना होगा कि किस तरह से आपको सॉल्यूशन मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आपके लिए बिल्कुल हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए और आप हमें ज़रूर कमेंट्स में ये बताइएगा कि आपका आपका सिम कार्ड का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। इससे हमें भी पता चलेगा कि आपके लिए ये काम आया या नहीं आया, इस वीडियो से आपको फायदा हुआ या नहीं हुआ। दोस्तों हम इसी तरह के अपने चैनल पे वीडियो डालते रहते हैं जो नॉलेजेबल होता है और आपके फायदे के लिए डालते हैं। हर एक दिन बाद हमारे चैनल पे एक वीडियो अपलोड होता है, तो आप हमारे वीडियो को देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के नॉलेज के लिए। दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।